Welcome to YouTube channel. दोस्तों, आज स्टूडियो में हम बनाने वाले हैं designer baby frock for five to six year baby girl, जिसे बनाने के लिए यहाँ पे हमने वन वन मीटर दो कॉटन फैब्रिक्स लिए हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड किया हुआ है। अब यहाँ पे हम टॉप का पार्ट कट करेंगे। तो फोल्ड एरिया से शोल्डर हम लेंगे फाइव इंचेस और यहाँ से आर्म होल हमें लेना है फाइव इंचेस और इन दोनों पॉइंट्स को मिलाते हुए हमें लाइन ड्रॉ करनी है इस तरीके से। अब यहाँ पे चेस्ट का पार्ट हम लेंगे seven and half inches, round shape देते हुए आर्म होल ड्रॉ करना है इस तरीके से। ऊपर से टॉप पार्ट की लेंथ हमें लेनी है ट्वेल्व इंचेस और यहाँ से ब्रॉडनेस हम लेंगे एट इंचेस और हमें लाइन ड्रॉ करनी है। अब नेक की ब्रॉडनेस हम यहाँ पे लेंगे टू एंड हाफ इंचेस और लेंथ हमें लेनी है वन इंच और टू इंचेस फ्रंट और बैक के लिए। नेक ड्रॉ करने हैं राउंड शेप देते हुए इस तरीके से। अब हमें इसे कट कर लेना है। तो देखिए हमने इसे कट कर लिया है और इसे ओपन करेंगे, बैक का पार्ट अलग करना है, फ्रंट पार्ट को फिर से टू फोल्ड करेंगे और फ्रंट साइड के लिए हमें नेक कट करना है। तो इस तरीके से हमें दो पीसेस मिल गए हैं फ्रंट और बैक के लिए टॉप पार्ट के। टॉप का पार्ट हमने कट कर लिया है और एक को राइट रखते हुए दूसरा इसके ऊपर हम उल्टा रखेंगे और अच्छे से मिलाने के बाद दोनों शोल्डर हमें यहाँ पे अटैच करने हैं। ये देखिए हमने शोल्डर अटैच कर लिए हैं, दोनों को टू फोल्ड करेंगे साथ में, फ्रंट और बैक को इस तरीके से सेंटर से फोल्ड करना है। और ये हमारा बैक का पार्ट है, इसे सेंटर से हमें थ्री इंचेस डाउन तक हमें कट लगाना है हुक्स के लिए। वापस हमें इसे राइट साइड पर टर्न कर लेना है दोनों पार्ट्स को। और यहाँ पे फैब्रिक से हमने स्ट्रिप्स कट की है, जिसे आर्म होल पे हमें उल्टा रखना है और हमें सिलाई करनी है। और इसी तरीके से नेक पार्ट पे भी स्ट्रिप्स को उल्टा रखेंगे और हमें सिलाई करनी है। ये देखिए हमने स्ट्रिप्स यहाँ पे अटैच कर ली है और इस तरीके से स्ट्रिप्स को रॉन्ग साइड पे डबल फोल्ड करते हुए सिलाई करना है। और यहाँ पे पाइपिंग करते हुए हम आर्म होल और नेक पार्ट को हमें रेडी कर लेना है और बैक साइड के लिए भी स्ट्रिप्स को यहाँ पे अटैच करना है। वापस रॉन्ग साइड पे डबल फोल्ड करते हुए सिलाई कर लेना है। तो आर्म होल्स और नेक पार्ट को हमने रेडी कर लिया है, बैक साइड को भी हमने रेडी कर लिया है। ये हमारा टॉप का पार्ट रेडी हो गया है इस तरह से। अब बॉटम के पार्ट्स के लिए दो रेक्टेंगल पीसेस हमने कट किए हैं, जिसकी ब्रॉडनेस हमने ली है सिक्सटीन इंचेस और लेंथ हमने ली है ट्वेल्व इंचेस, जिससे हम यहाँ पे पैटर्न करेंगे। अच्छे से टू फोल्ड करना है। फ्रॉक का सेंटर यहाँ पे हम रेडी करेंगे और फोल्ड एरिया पे हमें ऊपर से फाइव इंचेस डाउन पे एक मार्क करना है और यहाँ पे लेफ़्ट साइड में वन इंच पे मार्क करेंगे और इन दोनों पॉइंट्स को मिलाते हुए हल्का सा राउंड शेप ड्रॉ करना है इस तरीके का पैटर्न के लिए। अब हमें इसे कट कर लेना है। तो देखिए हमने इसे कट कर लिया है और इसे ओपन करेंगे तो इस तरीके का शेप हमने कट कर लिया है पैटर्न के लिए, जिससे हमें टॉप पार्ट पे इस तरीके से सीधा रखना है। सबसे पहले हम दोनों पार्ट्स को यहाँ पे रेडी करेंगे। प्लेन फैब्रिक से हमने स्ट्रिप्स कट की है, जिससे इस तरीके से हमें उल्टा रखना है, मिलाते जाना है और हमें सिलाई करनी है। वापस रॉन्ग साइड पे डबल फोल्ड करते हुए सिलाई कर लेना है। ये देखिए हमने इस तरीके से दोनों पार्ट्स को हमने रेडी कर लिए हैं। टॉप पार्ट को यहाँ पे हमें ओपन कर लेना है और इसके ऊपर हम सीधा रखेंगे इस पैटर्न को। सेंटर पार्ट को हमें अटैच करना है पैटर्न के लिए। फ्रंट और बैक दोनों पार्ट्स पे हमें सीधा रखना है इस तरीके से। सेंटर को सेंटर के साथ मिलाते हुए हम अरेंज करेंगे टॉप पार्ट के साथ और हमें सिलाई करनी है। यहाँ पे हम मार्किंग कर लेनी है हमें।
आर्म होल से टू इंचेस डाउन पे हम मार्क करेंगे। टू एंड हाफ इंचेस पे मार्क करना है दोनों साइड पे और मार्क को मिलाते हुए हमें सेंटर पार्ट को सीधा रखना है और ऊपर से सिलाई करते हुए इसे अटैच कर लेना है। बैक साइड पे भी टू एंड हाफ इंचेस पे मार्क करेंगे। आर्म होल से two and half inches down पे मार्क करना है इस तरीके से और हमें इसे अटैच कर लेना है। ये देखिए हमने इस पैटर्न को अटैच कर लिया है टॉप पार्ट के साथ और यहाँ पे अब हमें दो रफल बना के अटैच करनी है। तो दो रेक्टेंगल पीसेस कट किए हैं बॉटम के लिए, जिसकी लेंथ हमने ली है नाइन इंचेस और ब्रॉडनेस हमने ली है थर्टी वन इंचेस। इसके अपर बॉर्डर पे हमें बड़े नंबरों की सिलाई करनी है और यहाँ पे अब हमें गैदरिंग करते हुए बॉटम का पार्ट यहाँ पे रेडी करना है। तो एक धागे को अलग करेंगे और एक हल्के हाथ से खींचते हुए पूरे ब्रॉडनेस में गैदरिंग करना है और बॉटम का पार्ट यहाँ पे हम रेडी करेंगे इस तरीके से, जिसे यहाँ पे सेंटर पार्ट पे हमें उल्टा रखना है और हमें सिलाई करनी है। दोनों पार्ट्स को यहाँ पे अटैच करेंगे। ये देखिए हमने इस तरीके से दोनों पार्ट्स अटैच कर लिए हैं। अब फ्रॉक को रॉन्ग साइड पे टर्न करना है फ्रंट और बैक को इसकी फिटिंग के लिए। तो यहाँ पे अच्छे से मिलाना है फ्रंट और बैक को और दोनों साइड से वन इंच के डिफरेंस पे सिलाई करनी है और फ्रॉक को हमें फिटिंग कर लेना है। बाद में नीचे वाले बॉर्डर को भी हमें रॉन्ग साइड पे डबल फोल्ड करते हुए सिलाई करना है। ये देखिए हमने फ्रॉक को फिटिंग कर लिया है, बॉर्डर को भी हमने फोल्ड कर लिया है और इसी के साथ ये बी फ्रॉक हमारा रेडी है। दोस्तों अगर आपको ये हमारी डिज़ाइन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और उस बेल आइकन को भी क्लिक करें ताकि आपको हमारे आने वाले सभी वीडियोस की इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.